हेलो दोस्तों, dscienceacademy में एक बार और आपका स्वागत है।
जीके साइंस का यह दूसरा वीडियो है, जो कि पहले वीडियो में आप लोग को बहुत हेल्पफुल हुआ था, ऐसा comment में आया था। और ये वीडियो भी आपके लिए हेल्पफुल होगा। उस वीडियो में comment आया था कि क्वेश्चन के साथ कुछ ऑप्शन भी अगर देंगे तो बहुत और ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो में हम साथ में क्वेश्चन के साथ में ऑप्शन भी देंगे और आप आंसर ऑप्शन देखकर भी गेस कर सकते हैं। तो फिर जीके साइंस का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो जीके साइंस का स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? ए लार ग्रंथि, बी थायराइड, सी यकृत या लीवर, डी आमाशय। तो इसका आंसर आपको पता है कि सी आपका यकृत या लीवर इसका सही आंसर है। मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन्स का स्रावण होता है? A oestrogen, B progesterone, C relaxin, D सभी कथन सत्य है। तो इसमें आपको पता चल गया होगा कि डी इसमें सही आंसर है। तीसरा नंबर, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? A cerebrum, B thyroid, C cerebellum, D इनमें से कोई नहीं। तो जी हाँ, ए सेरिब्रम इसका राइट आंसर है। शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रण होता है? ये पिछले वीडियो में भी ये क्वेश्चन था, तो I think आपको पता होगा, फिर भी ऑप्शन दे देता हूँ मैं। A spinal cord, B cerebellum, C hypothalamus, D pituitary gland. जी हाँ, hypothalamus is the right answer. पांचवा नंबर, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? ए कूटपाद, बी कोशिका समूह, सी सीलिया, डी गुदाद्वार। तो जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा ए कूटपाद। सिक्स नंबर, निम्न में कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? A pepsin, B trypsin, C ptyalin, D chymotrypsin. तो इसमें टाइलिन है वो राइट आंसर है। इसके अलावा और भी एंजाइम पाए जाते हैं तो उसको भी आपको याद रखना है, जैसे लाइसोजाइम एंजाइम, एमाइलेज ये भी होता है, तो टाइलिन भी इसमें ऑप्शन राइट है। सेवन नंबर, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? ए अमीनो अम्ल, बी ग्लूकोज, सी वसा अम्ल, डी सुक्रोज। इसका राइट आंसर होगा बी ग्लूकोज। एट नंबर, किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन की बाहरी वातावरण से कोशिका में पहुंचाता है? ए किण्वन, बी विसरण, सी दहन, डी प्रकाश संश्लेषण। बी विसरण इसका राइट आंसर है। श्वसन के अभिक्रिया में नाइन नंबर, श्वसन के अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? ए विघटन, बी दहन, सी परिवर्तन, डी संश्लेषण। ए विघटन इसका राइट आंसर है। टेन नंबर, खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? A glucose, B starch, C sucrose, D protein. C sucrose इसका राइट आंसर है। इलेवन नंबर, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप या ब्लड प्रेशर कितना होता है? तो पिछला वीडियो में भी ये बताया था, तो आई थिंक आपको पता होगा, आ, तो फिर भी ऑप्शन दे देता हूँ मैं। ए नब्बे बटा साठ, बी एक सौ बीस बटा अस्सी, सी दो सौ बटा एक सौ तीस, डी एक सौ चालीस बटा एक सौ साठ। तो बी इसका राइट आंसर है एक सौ बीस बटा अस्सी। ट्वेल्व नंबर, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली है। A pia mater, B mater, C dura mater, D arachnoid. तो इसका राइट आंसर होगा सी ड्यूरामीटर। थर्टीन नंबर, मनुष्य में बुद्धि व चतुराई का केंद्र है। A cerebrum, B hypothalamus, C cerebrum, D spinal cord. C cerebrum इसका राइट आंसर है। फिफ्टीन नंबर, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहता है। ए सोमैटोस्टेटिन के कारण, बी ग्लूकेगॉन के कारण, सी गैस्ट्रिन के कारण, डी इंसुलिन के कारण। तो इसका डी राइट आंसर है। सिक्सटीन नंबर, ऑक्सीजन है। ए वसा, B carbohydrate, C enzyme, D hormones. तो ऑक्सीजन तो ऐसे एलिमेंट है, लेकिन बायोलॉजी के अकॉर्डिंग ऑक्सीजन एंजाइम का काम करता है, सी एंजाइम। सेवेंटी नंबर, जैव प्रक्रम के अंतर्गत कौन आता है? ए पोषण, बी उत्सर्जन, सी श्वसन, डी सभी। तो डी सभी आता है, इसका राइट आंसर डी। गोबर छत्ता किसके अंतर्गत आता है? ए परजीवी, बी स्वपोषी, सी मृतजीवी, डी परासरणी। तो इसका राइट आंसर होगा सी मृतजीवी। नाइनटीन नंबर, वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू पाया जाता है। A seventy eight percent, B twenty one percent, C four percent, D zero point zero three percent. इसका राइट आंसर डी होगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? Twenty number, A heliophyte, B theophyte, C सियोफाइट। तो इसका राइट आंसर होगा सी सियोफाइट। मनुष्य ट्वेंटी वन नंबर, मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग होता है। ए फेफड़ा, बी नाक, सी ट्रैकिया, डी क्लोम। तो राइट आंसर होगा ए फेफड़ा। ट्वेंटी टू, निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? A diarrhoea, B TB, C pneumonia, D B और सी। तो इसका राइट आंसर होगा डी, बी और सी, टीबी और निमोनिया। उच्च रक्त रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? हाइपोटेंशन, पक्षघात, हाइपरटेंशन, डी इनमें से कोई नहीं। तो सी हाइपरटेंशन इसका राइट आंसर होगा। ट्वेंटी फोर, मछलियों में उत्सर्जित पदार्थ क्या होता है? ए एमिनो अम्ल, बी यूरिक अम्ल, सी यूरिया, डी अमोनिया। तो इसका राइट आंसर होगा डी अमोनिया। ट्वेंटी फाइव नंबर, पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकलता है? ए अवशोषण, बी वाष्पोत्सर्जन, सी उत्सर्जन, डी प्रकाश संश्लेषण। बी वाष्पोत्सर्जन इसका राइट आंसर है। ट्वेंटी सिक्स, निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? ए पत्ती, बी हरित लवक, सी स्टोमेटा, डी जड़। तो ए पत्ती इसका राइट आंसर है। ट्वेंटी सेवन नंबर, पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं। ए जड़, बी रंध्र, सी टहनी, डी तना। बी रंध्र इसका राइट आंसर है। ट्वेंटी एट नंबर, फेफड़ों का आकार होता है। ए गोलाकार, बी बेलनाकार, सी शंक्वाकार, डी अंडाकार। तो सी इसका राइट आंसर है शंक्वाकार। ट्वेंटी नाइन, भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ए उपचयन, बी संयोजन, सी अपचयन, डी विस्थापन। ए उपचयन इसका राइट आंसर है। थर्टी नंबर, हार्मोन शब्द का नामकरण किसने दिया था? ए रॉबर्ट, बी अरस्तु, C Bellis and Starling, D Brown Porter. C Belling and Starling इसका राइट आंसर है।
इस वीडियो से संबंधित अगर आपका कुछ सजेशन है तो प्लीज़ comment करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.